ओके, तो आज के एपिसोड किस किस ने देख लिया जरा कमेंट बॉक्स में बताना इस वीडियो को देखने से पहले, बिकॉज आज का एपिसोड देखो पिछला एपिसोड जितना एनिमेशन के मामले में तो नहीं था, लेकिन ये एपिसोड जो है luffy के मेंटोरशिप कहो, luffy का ज्ञान देना कहो, Luffy as a motivational speaker कहो, बहुत अच्छा था। एंड देखो ये एपिसोड जो है मोमोनोस्के के इर्द गिर्द घूम रहा था। इस एपिसोड में तुम उस चूतिए बच्चे को देख सकते हो जो बच्चा बड़ा हो चुका है, लेकिन उसका दिमाग आज भी आठ नौ साल के बच्चे जैसा ही है, बिकॉज वो शॉर्टकट में बड़ा हुआ था, वो बात अलग है। साथ ही साथ यहाँ पर वो बच्चा थोड़ा काम की चीजें करता हुआ नजर आता है जो कि काइडो का कुछ नहीं बिगाड़ सकती, लेकिन ये इस ड्रैगन वाले बच्चे के लिए बहुत जरूरी था। अब देखो वैसे तो मैं एपिसोड के ऊपर वीडियोस नहीं बनाता हूँ, लेकिन तुम सबने यार डिमांड किया, बहुत सारे लोग कह रहे थे कि भाई एपिसोड्स का भी रिव्यू किया करो जैसे मांगा के ऊपर बनाते हो, हम एनिमे वॉचर्स का भी कुछ सोचो तो हाँ अब से जो है एपिसोड वालों का भी ध्यान रखा जाएगा और संडे को भी मैं वीडियोस बनाऊंगा, एपिसोड के ऊपर रिव्यू करूंगा। अब देखो मेन मुद्दे पे आने से पहले मैं अपने कुछ दूसरे चीजों के बारे में बात करना चाहूंगा, बिकॉज कल मैं जब वीडियो डाला और कल मेरे वीडियो पे दो दो बार कॉपीराइट क्लेम आया, फिर उसको मैंने बार बार डिलीट करके तीसरी बार वीडियो डाला, तब जा करके उस पर क्लेम नहीं आया था। अब आते हैं मेन मुद्दे पे, आज के एपिसोड पे। देखो एपिसोड के स्टार्टिंग वहीं से चालू होता है जहां पर पिछला एपिसोड खत्म हुआ था, उस कमाल के एनिमेशन के साथ, जहां पर भाई Yamato and Luffy with gear four snake man दोनों भाई गजब का हमला किए थे काइडो के ऊपर। एंड काइडो यार बहुत दूर जाके गिरा था। यहाँ पर काइडो जब दोबारा उठता है ड्रैगन फॉर्म में आकर के, वहां पर एक बात कहता है कि दुनिया में दो ड्रैगन नहीं रह सकते। ये एकदम वैसे ही था कि यहाँ सिर्फ एक ही गुंडे का राज चलता है एंड वो है काइडो। और देखो यार हमें पता है मोमोनोस्के भले ही बड़ा हुआ है लेकिन वो अब भी फ्यूज बल्ब की तरह है, वो किसी काम का नहीं है, पर हाँ वो काम करता हुआ नजर आएगा आने वाले टाइम पे, और अभी भी थोड़ा बहुत काम करने की कोशिश करता है। जैसे luffy जब बोलो ब्रीथ मारने बोलता है तो भाई उससे बोलो ब्रीथ नहीं मारा जाता, लेकिन हाँ काटने बोलता है वो काट तो लेता ही है। यहाँ पर तुम एक चीज देखना, यहाँ पर luffy जो है मोमोनोस्के को पुश कर रहा था कि जा जाके काइडो से लड़, एंड मोमोनोस्के डर डर के जैसे तैसे करके भी वो ट्राई करता है एंड कुछ चीजें करता है वो। यहाँ पर luffy जो है फाइट नहीं करता है। हाँ काइडो को उसने एक दो मुक्के मारे जिनमें सिर्फ आर्मामेंट हाकी कोट था, ना ही उसने कॉन्कर हाकी कोट किया था, ना ही उसने एडवांस आर्मामेंट हाकी यूज किया था। तो ये बस काइडो को एक बार नीचे गिराने के लिए, दूसरे बार मोमोनोस्के के ऊपर हमला ना हो बोलो ब्रीथ, इस वजह से यूज किया, और बाकी काम मोमोनोस्के को ही करने दिया ताकि उसके अंदर थोड़ा हौसला बढ़े, उसका डर थोड़ा टूटे। यहाँ पर हम जो है तेंगुयामा हितेत्सु जो कि फ्लावर फेस्टिवल में है, अब देखो एक बात मैं बता देना चाहता हूँ, जो ओरोची और काइडो है ये लोग जो है वानो कुनी के लोगों को सिर्फ एक रात ही फेस्टिवल मनाने देते हैं और ये रात उनके लिए बहुत बड़ी बात होती है। बाकी के दिन ये लोग बस गुलाम है, आज के लिए ये लोग आजाद है और ये लोग जो है फेस्टिवल मना सकते हैं। एंड यहाँ पर हम तेंगुयामा हितेत्सु और ओतामा, इनका भी थोड़ा बहुत जानने को मिलता है कि ओतामा कैसे luffy की हेल्प के लिए यार जाती है, ये भी पास दिखाया जाता है। साथ ही साथ तेंगुयामा हितेत्सु और तोको भी हमें दोनों साथ में देखने को मिलते हैं। और यार ये बैक स्टोरी भी अच्छा ही था। साथ ही साथ मुझे luffy का वो वाला लाइन बहुत अच्छा लगा जहां पर luffy एक बात कहता है कि तुमने एक योंको को काटा है। ये वाला लाइन भी luffy का मस्त था जो कि यार मोमोनोस्के का हौसला बढ़ाया। साथ ही साथ यहाँ पर बाकी के जो सामुराई साइड थे या luffy के साइड से जो लोग लड़ रहे थे उनका भी रिएक्शन थोड़ा अच्छा लगा, मतलब उनका भी यार हौसला बढ़ चुका है because Luffy वापस आ चुका है, मोमोनोस्के बड़ा सा ड्रैगन बन चुका है एंड यामाटो भी यार luffy की तरह फर्स्ट टाइम में ही पहचान जाते मोमोनोस्के को, थोड़ा सोचने के बाद, जो कि बहुत अच्छा हुआ। वैसे कमेंट बॉक्स में मैं तुम्हारा ओपिनियन जानना चाहूंगा कि तुम्हें मोमोनोस्के का बड़ा ड्रैगन वाला फॉर्म कैसा लगा, क्योंकि बचपन जब था छोटा बच्चा वाला ड्रैगन मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं था। अब आते हैं टू बी कंटिन्यूड के बाद, because देखो इस एपिसोड में ज्यादा कुछ नहीं था, मोमोनोस्के के हिसाब से बढ़िया था। मोमोनोस्के के कैरेक्टर को लेकर के थोड़ा बहुत डेवलपमेंट दिखाया गया जो कि बढ़िया था। लेकिन नेक्स्ट एपिसोड भाई जो होने वाला है ना, स्पॉइलर नहीं दूंगा, लेकिन आज तक one piece एनिमे के इतिहास में जो चीज नहीं हुआ है ना, लेकिन फैंस वो चीज जो देखना चाहते थे ना, वो तुम्हें नेक्स्ट वीक वाले एपिसोड में देखने को मिलेगा। भाई luffy बहुत गजब चीज करने वाला है। एंड उसके बाद यार फैंस पागल होने वाले हैं। जब वो चीज मांगा में आया था ना, मुझे याद है 90% one piece यूट्यूबर्स luffy के पावर को लेके काफी ज्यादा चिल्ला रहे थे। मैंने उस टाइम पे एक चीज बोला था जो कि सच हुआ था, वो नेक्स्ट वीक वाला जब एपिसोड आएगा तब बताऊंगा। गियर फाइव नहीं आ रहा है, कुछ और ही होने वाला है। देखो ये एपिसोड जो है बढ़िया था, नहीं कहूंगा कि बुरा था। एंड एनिमेशन पिछला एपिसोड जितना तो नहीं था, लेकिन सिंपल एनिमेशन था, बढ़िया एनिमेशन था। और ये एपिसोड यार 7.5 आउट ऑफ 10 तो डिजर्व करती है। एंड तुम सब अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना। और हमेशा की तरह one piece का पेसिंग स्लो रहता है तो उसको नजरअंदाज ही करता है, उनका आदत सा हो गया तो ये एनिमेशन का। साथ ही साथ लाइक सब्सक्राइब वाली फॉर्मेलिटी पूरा कर देना एंड इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहो तो कर सकते हो, हजार फॉलोअर्स करवाओ यार। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।